बिस्मिल्लाइब रख्मान अर्वाहें प्लेज आइकन सब्सक्राइब माई चैनल नौवल है क्वाग्स ऐ दिल बिखरने ना दो तरीर है यूना एपिसोड तू बन्हा कैसी रही शादी कैसी लग रही ति मर्या इसके आदे साथ इकल्सुम बेगम ने सवालाद शेयर कर दी। दिखाती हूँ मम अच्छी लग रही थी दुल्हा बाई भी प्यारे हैं अच्छा कपल है मैं चैन्ज करके आजाओं फिर आपको शादी की तसावीर दिखाती ह इनसे कैसी वोट का कमरे में चली चेंज करें के बाद पिस नीचे आते इनको फंचिन की तस्वीरें निखाई सारा दिन के ठकी हुई जब वो सबसे फारिक हो कर लेगी तो इचानक आँखों के सामने एक पेरा लेराया अहां अस्तक्पार मैं क्यों इसे सोच रही हूँ करवट बदल के वो सोने की कोशिश करने लेगी ठकन के बाइस वो जल्द ही नीचे से लेगी हमजा वोश्ट्रूम से शावर लेकर निकला ड्रैसिंग के सामने खड़े होते इसने तो लियस अपने बाल जगए खुद पर पर्फ्यूम से प्रे करते इसने शीशे का प्रिवे अपना अक से इचारनक इसकी आँकों के सामने इसका मसूम चेरा गया वो पहले भी काफ़े लड़कियों से मिला था लेकिन आज तक इसने कभी किसी को बिलावजा खोद से इतना प्रैंक ना किया था लेकिन मिनहा को देखते वो नहीं जानता था कि इसे इतना जीव एसास क्यों हो रहा है क्यों इससे सोच रहा है वो तो इसका नाम भी नहीं जानता था क्यासे पता लगवाओं इसका मुझे तर नाम चत नहीं मालूम उसका कुछ देरी से सोचते वो एक नतीजे पर पहुंसता लेटता आंके मुंग जिया अगले दिन रात को रिसेप्शन था वो लोग असामा बात के लिए निकल गया थे दिल में यही ख्वाइश थी कि एक तफ़ा वो नजर आ जाए कि चानक से अरीज से इसके पास आई भाई अगर दिन का फंचन होता है तो हम यहां से शॉपिंग करते अरीज अक्सूर्दगी से बोली हाँ भाई इस मोटी को तो बस हर वक्त एक काम आता है शॉपिंग शॉपिंग और बस शॉपिंग समी से चड़ाता हुआ बोला भाई देखें इसने मुझे मोटी कहा समी ते मीस से बात करो बहन से हमदा ने समी को डांटा सॉरी वो मूँ बनाता हुआ बोला गर आकर भी बस इसका ख्याल दमाग से नहीं जा रहा था वो लेटा लेटा उट बैठा इससे अपनाले समझ नही आ रही थी ऐसा च्म हो रहा है बात इतनी सी थी कि हमदा शाय ये मानने को त्यार नहीं था कि इसे भी महबत में चुन लिया है वो जो लड़कियों से दूर बागता था देखें लड़की को एक नज़र देखने के लिए बेचान हो रहा था मैंने नीदें तवील कर दी यार तुम मुझसे एक फाल में मिला करना है हाई गर्ल वर्ट सब मिन्हा ने फून पकड़ा तो समन का मेसेज था कुछ नहीं अपने लिए नूडल्स बना रही थी तुम बताओ क्या हाल था है मेरे तो बिल्ल कुल ठीक हाल है तुम सुनाओ कहीं शादी पर टकराने वाले हैंसम को याद तो नहीं कर रही थी वो लेज़े में शिराल स्मोई गोया हुई मिन्हा का दिल क्या अगर वो इसके सामने मजूद होती तो इसका सर फार देती बकवास बंद रोको अपनी सची कहते हैं सियानी अपने राज किसी को नहीं देने चाहिए बाद भी तुम्हारी तरा जलील करता है मिन्हा चिर्टी हुई बोली त्यार क्या हो गया है गुसा क्यों हो रही है मजाद किया था मैं जानती हूँ तुम्हारा दिल तो फाहद भाई के पास है इनके लावा तुमने किसी और को क्यों सुझना वो माईनी खेजी से बोली अगर तुमने यही बकवास करनी है तो मैं फिन बंद कर रही हूँ मिनार सी चोती बोली और एक हाथ में नूडल्स का बाहूल पक्रेशोपल कर बैठी अच्छा सुनो अम सच में तक नहीं कर रही शादी का तो बताओ कब तक हो रही है वे संदीदा होती बोली इंशाला एक दो मात तक का कह रही है ममा वो लोग तो कब से तरीख मांग रही है लेकर हमारी तरफ सही देर हो रही है मिनार सान निस से बुली अच्छा पहले बता देना ये ना हो लास्ट टाइम पर हमें मालू जी जी मैडम जो हुगा यू ही बातों के दर्मियान वक्त का अंदाधा नहीं हुआ दिन ऐसे ही गुजर रहे थे बेकैफ वक्त का काम था गुजर ना और वो गुजर रहा था हमदा गारी रुके एक बैकरी में गया वो अपन दोस्तों के साथ बाहे निकला था जैसे ही वो बैकरी से बाहे निकला इसकी नजर मोटर साइकल पर बैठे उस लड़के पर पड़ी जो शादी में मिनहा को लेनी आया था इसके पीछे यकिनन वो ही बैठी थी नकाब थी जल्दी से वो गाड़ी में बैठा और इनका पीछा करने लगा बाइक एक तंग गली में चली थी वो विंडोसे से दूर जाता देखता रहा तो तुम यहां रहती हो जल्द मिलेंगे फिर कहते हमदागर की तरफ रवाना हुआ वो अपने आफिस में बैठा कोई फाइल पढ़ने में मस्दूद था जब आफिस का दर्वादा कुला में आई कम इन सर इसका पीए अंदर आने की अजाज़त मांग रहा था येस कम इन वो फाइल बंद करके इसके तरफ मतवज़ा हुआ काम कहा था तुमें येस सर वो ही बताने आया था सर इसका नाम मिनहा है चोटी सी फैमली है नॉर्मल तबके के लोग है वालत जिनके इसी दुकान पर काम करती है वालदा हाउस वाइप है चोटा भाई मुसा बठा जो यूनी से बीबी एक कर रहा है मैमने मास्टर अभी ही कंप्लीट किया है और गर के पास एक मदरीसा में जाती है उमर तेइस साल है तुम जा सकती दो तो मिनहा मैं पहुँच ही गया आप इसने फाइल खोली जिस पर इसका नमबर था कुछ सोच के वह नमबर डायल के अकाल जा रही थी लेकिन कोई उठा नहीं रहा था तीसरी बार कॉल करने पर कुण उठा लिया गया अस्लाम लेकूम इसकी आवास सुनते ही रगों में एक अजीब सा स्कून उत्रा पीछे से बच्चों की आवाज आ रही थी वो समझ गया कि वो इस मदरिसा में है जी कौन दूसरी तरफ से इसकी आवास पिराई वो बस आगे से खमोशी से इसकी मेटी आवास सुन रहा था बोल भी दो अब या जबान नहीं है इसकी जुंजलाई सी आवास आई हमजा को बेसाफता हंसी आई इसकी बात पर लेकिन वो अपनी हंसी कंट्रोल कर गया वालिकूम स्लाम कैसी है आप इसने अराम सी कुस्री की पुष्ट पर से लखके पूछा क्ONY हुआ अब लेह चर्फ जैंसी में पूछा जी मैं हमजा बात कर रहा हूँ कौन हमजा आप मुझे नहीं जानती आपको याद है हम शादी में मिले थे वो शदीद सदमे में चला गया था यह सोथ करके इसे तो याद भी नहीं जी नहीं मैं आपको बिल्कुल नहीं जानती है आपके पास मुड़ा नमबर कैसे आए अगेन कॉल मत कीजिएगा नमबर ब्लॉक कर दूंगे मैं आपका एक मिनट बस मेरी बात सुन ले प्रीज जी फरमाएं वो चिर्टे हुए बोली मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ अपने गरवालों को बेजना चाहता हूँ आपके गर हम्जा दल्दी से बुला बस बस ये जादा हो गया यहां मैं रिष्टे वाली नहीं हूँ आप जाकर किसी और से राप्ता करें और दुबारा कॉल मत करिए गा मैं मर्यम को बताउं कि आपको ये बोलते साथ इसने खटाग से फून बंग कर दी कुछ लम्हें तो वो फून को देखता रहा फिर खमोशी से उठाव गर के लिन कर लिया असलाम लेकुम इसने घर में दाखिल होते बूला सब लॉन में बैटे एक कुछ शाम की चाय पी रहे थे अरीज और समी को प्यार करने के बाल इसने दादी के कमरे का रुख गया असलाम लेकुम दादी कैसी है आप वालेकुम असलाम आज तो जल्दी आगया मेरा बेटा वो इसे देखकर मुहब्बत से गोया हूँ जी बस कुछ जरूरी बात करनी थी आप से दादी वो इनके पास बैट पर बैटते भी बोला जी मेरा बच्चा क्या बात है वो मतपकर से इसकी तरफ देखकर गोया हूई नहीं नहीं परेशानी वाली बात नहीं दादी जान बस आपकी खौईश पूरी करने वाला हूँ शादी करना चाहता हूँ लड़की पसंद आ गई है मुझे शुकर खुदा आखा सफीना बेगम जो कबसे इसके बीचे लगी हुई ती इसके शादी करलो खुशी से पूरी माशाला कौन है वो कहां रहती है बस पिर दादी के सवालाद चिरू हो गए लुक तो जाए अभी मैं भी जादा नहीं जानता बस मर्यम की शादी पर देखा था इसकी दोस्त है बस वो मान जाए दादी जान बोल से वो इनके हाथ थाम जाए यो नहीं मानेगा मेरा बच्चा इतना प्यारा है नेक है अल्ला सब बहतर करेगा मैं ममा से भी बात करता हूँ फिर आप दुनों इनकी तरफ चाहिएगा और आपने जवाब हां में ही लेकर आना है हमजा इसकी हाथ पर बोसा देता हुआ बोला मेरा बच्चा जो चाहेगा वही होगा डादी दी से प्यार से तसलिवी रात में खाने से फारग होगा वो फून पकर के बैठी ही थी कॉल आगए इसने जैस करके फून कान से लगाया जी कौन? मैं हमजा इसा तुम? क्यों कॉल कर रहे हो? मैंने मनना क्या था ना तुम्हें? काम डॉन पहले मेरी बात सुनने मेरे घर वाले आना चाहते हैं आपके गर क्या दमाग ठीक है तुम्हारा? मतलब क्या फजूल हरकत है? मेरी मंगनी हो चुकी है आप बराए महरबानी मुझे तंग ना करे और किसी और कर ढूंगे अग दुपारा कॉल मत कीजिएगा वो इंतहाई गुसे से बोल लुको कॉल बंगी तो कल तुम्हारे पास मजूद होँगा सुन लो गौर से मेरी बात शादी तो मैं बस तुम से ही करूँ हम्रा गुसे से बोला इसका तुमंगनी वाली बात सुनकर ही बमाग हो गया था फजूल मत बोलो बहुत आये गए तुम जैसे ऐसे ही लड़कियों को जुरादम काके इनको ट्रेप करते ही तुम जैसे लोग लेकर गलत बंदी से बात कर रहे अब काल की तुम्हो तोड़ दूँगी तुम जानते नहीं हो मुझे मिरी फैमली को इसले दूर हो मुझे और जाकर अपनी जैसी देखो कोई कहते साथ मिन्हाने फ़ून गुससे से बन करते ही हमजा की आंखे गुससे की शिदत से लाल हो गई थी तुम अभी मुझे नहीं जाना बी भी हमजाई शाह को जब एक चीज़ पसंद आ जाए तो वो इस पर किसी की नजर भी बरदाश नहीं करता तुम तो फिर जीती जागती इंसान हो मेरा चैन स्कून लेकर तुम मज़े से रहोगी ऐसा नहीं होने दूगा खुद से कहते हैं वो गाड़ी की चाबियों खाकर घर से बाहर नकल जा जिन ऐसे ही बेकैफ गुजर रहे ती चानक हमजा को एक दील के लिए दुबई जाना पड़ और इस समय वो में नहा को लेकर बिलकुल गाफी हो गया वो सोया हुआ था मॉबाइल की मसलसल बज़ती बेल से इसकी आंख हुई क्या बात है रफीक तुम जानते हो कि मैं अभी आया हूँ फिर इस गुस्ताकी का मतलब वो फून उठाते गुसे से डाड़ा रफीक का तो रंग ही उड़ क्या अब बको भी क्या बात है सर वो बात बहुत जरूरी थी इसले कॉल की सर आपने कहा था कि मैडम पर नज़र रोको सर मुझे लगता है मैडम की शादी है मैंने इनका पीछा किया वो बजार जा रही थी इन्हें अपनी वालदा से बात करते सुना था मैंने उनसे बात कर रही थी शादी से रिलेटिव, वो जल्दी जल्दी इसको समत आने लगा, भी सुनना था कि हमजा का चेरा लाल हो गया, तो तुम निकल लिए अपनी मर्जी, अब देखना मैं क्या करता हूँ, इसमें फॉरान अपनी वापसी की टिकट बूक कर रही, इसके नहीं आई हुआ क्या है, गाड़ी हवाओं से बातें कर रही थी, कौन है तुम गाड़ी रोको, वो चीकत सब को इकठा कर लूँगी, वो चीकती हुई, इसका बाद जिंजोड रही थी, जैसे इसकी नजर मकाबल पे पड़ी रंग एक तम से फिका पड़ गया, तुम, गाड़ी एक तम से रुकी, किसी खामोगी जगा पर मिन्हा बहुत को अदा खौफ सदा होगी, हमजा ने बादों से पकड़ के इसको बाहर निकाला और फून पे एक नमबर डायल करके स्पिकर रॉन कर ला, बहुत गलती कि तुम ने मिन्हा, तुम जानती नहीं अभी हमज होने वाले हैं, अगले महीने मेरी शादी है, अल्ला का वास्ता मुझे छोड़ दो, मुझे सिर्फ हां सुननी है, वरना कहते ही हमजा ने गिंती शुरू की, एक रुको रुको, तुम जो कहोगे मैं करूंगी, अभी वो तीन बोलता को जल्दी से बोलू की, बस मेरे भाई क कुछ मत करना, मैं तुम से नका के लिए त्यार हूँ, सोच लो एक बार, अगर मुझे इंकार मिला तो अगरी बार मौका नहीं दूँगा, नहीं नहीं मैं सच कह रही हूँ, जैसा तुम कहोगे मैं वैसा ही करूंग, इसे हम मना करो, इसे बोलो मेरे भाई से दूर रहे, मि जा सकते हो, जरूरत पड़ी तो दुबारा कॉल करूंगा, यह कहते साथ ही हमदा ने फोन बंद कर दिया और मिनहा की जानब देखा, मतवज्जा हुआ, दो दिन बाद मेरे घर वाले आएंगे, तुम्हारी तरफ जवाब हाँ ही होना चाहिए, इसका गाल तपत तपा कर व आपिस होना होगे, बस किसी काम के लिए वाया था ताके एक दफ़ा इसे अपने स्टाइल में समझाया जाए है,